Hello friends, welcome back to our YouTube channel Vidya Mahasagar. आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 14.1 फिर से उसके, क्योंकि स्टैटिक्स में हर क्वेश्चन को कराना मैं इसलिए इंपॉर्टेंट समझ रहा हूँ क्योंकि हमें पता नहीं है कि स्टैटिक्स के कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। सभी क्वेश्चन में सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और हमारे स्टैटिक्स को मीन निकालने की बहुत सारी मेथड है। हमने अभी तक दो मेथड पढ़ी, एक तो सिंपल है जिसमें हम एफ को एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो एफ आई एक्स आई का सम निकाल के और एफ का सम निकाल के उसको डिवाइड कर देते हैं F I X I upon F I करके, ठीक है। एक मेथड ये पढ़ी, फिर दूसरी मेथड पढ़ी जिसमें हम यू निकाल लेते। आज हम एक और अलग मेथड पढ़ेंगे जिसमें हम डी निकाल रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, the daily expenditure on food of 25 households. तो the daily expenditure on food of 25 households यानी कि जो डेली एक्सपेंडिचर मतलब जो हमारा डेली खर्च, जो रोजमर्रा का जो खर्च है ऑन फूड खाने में ऑफ 25 हाउस होल्ड यानी कि 25 घरों का इन अ लोकेलिटी। आपके मान लीजिए कि आपके आप अपने मोहल्ले में गए और आपके मोहल्ले में 25 घर, आपने सभी से पूछा कि आपका जो डेली एक्सपेंडिचर है फूड में, मतलब कि आप जो डेली सुबह से शाम तक खाना बनाते हैं उसमें कितना रुपया खर्च होता है, आपने उसके बारे में आपके उसने आपने उसके बारे में पता किया, ठीक है। फिर आपने एक ऐसे टेबल बना दी, find the mean daily expenditure on food. फिर आपको कहा गया कि क्वेश्चन में कि फिर आपने सबका से पूछ लिया कि आपने कितने कितना कितना खर्च करते हैं, तो फिर आपको उसका मीन निकालना है कि एवरेज पर पर फैमिली यानी कि हर घर में एवरेज यानी कि मीन कितना रुपये खर्च करते हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। और जिसने मेरी पिछली भी दो वीडियो नहीं देखी हैं वो एक बार उनको जाकर देखिए, क्योंकि उसमें भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से डिस्कस किए हैं जो पेपर में आ सकते हैं, वो भी अलग अलग मेथड है, ठीक है। तो चलिए अब इसको शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले ये तो आप ये देखिए कि डेली एक्सपेंडिचर यानी कि 100 से 150 के बीच में कितने लोग खर्चे कर रहे हैं, चार, डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में पाँच, दो सौ से ढाई सौ के बीच में बारह परिवार, ढाई सौ से तीन सौ के बीच में दो परिवार और थ्री हंड्रेड से थ्री फिफ्टी यानी कि तीन सौ से साढ़े तीन सौ के बीच में दो परिवार रुपए खर्च कर रहे हैं। ये डेली डेली जो सुबह से शाम तक खाना खाते हैं उस पर कितना खर्च होता है, ये उसके डेट है, डेट डेट है, ठीक है। सबसे पहले हम क्वेश्चन में क्या देखते हैं कि मिड पॉइंट, मिड पॉइंट कैसे निकालेंगे, upper limit plus lower limit यानी कि डेढ़ सौ प्लस सौ अपॉन दो, दो सौ प्लस डेढ़ सौ अपॉन दो, ढाई सौ प्लस दो सौ अपॉन दो, तीन सौ प्लस ढाई सौ अपॉन दो, साढ़े तीन सौ प्लस तीन सौ अपॉन दो, यानी कि इन सबसे जो भी आएगा वो मैंने यहाँ पर टेबल बना रखी है। देखिए इसमें लिखा हुआ है, देखिए सौ प्लस डेढ़ सौ अपॉन दो यानी कि ढाई सौ अपॉन दो, two hundred fifty upon two कितना होगा, one twenty five, one fifty plus two fifty. मैं देखिए यहाँ पर सबके लिख लेता हूँ। देखिए जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ इसको फटाफट से ताकि आपको इजी हो दे समझने में, ठीक है। तो देखिए ये है टू फिफ्टी अपॉन टू, is equal to ये है three fifty upon two is equal to ये है आपका four fifty upon two is equal to और ये है आपका five hundred fifty upon two is equal to और ये आपका six hundred fifty upon two is equal to इतना है। ठीक है, समझ गए सभी लोग। फिर मैंने कल मिड पॉइंटर कैसे निकालना सिखाया था, मैंने मिड पॉइंटर निकालना सिखाया था पिछली वीडियो में। जैसे देखिए, पहले वाले का मिड पॉइंटर निकाले वन ट्वेंटी फाइव फिर देखिए कि उनके बीच का साइज़ कितना है, उनके क्लास का साइज़ कितना है। देखिए, जैसे यहाँ पर क्लास साइज़ निकाला पचास है। क्लास साइज़ क्या होता है, अब जिसको पता नहीं है मैं बता देता हूँ। क्लास साइज़ होता है कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस, यानी कि डेढ़ सौ माइनस सौ करेंगे कितना आएगा पचास, दो सौ माइनस डेढ़ सौ करेंगे कितना आएगा पचास, ये होता है हमारा क्लास साइज़। ठीक है, यानी कि 125 निकाला, फिर पचास पचास बढ़ाते जाएँगे, फिर पचास बढ़ाया, फिफ्टी बढ़ाया, वन सेवेंटी फाइव, फिर फिफ्टी बढ़ाया, टू ट्वेंटी फाइव, फिर पचास बढ़ाया, टू सेवेंटी फाइव, ऐसे करके हम बढ़ाते गए थ्री ट्वेंटी फाइव तक। ठीक है, समझ गए सभी लोग। अब कहोगे यार ये डी आई, ये डी क्या होता है नया, ये एक और तरीका है जिससे आप क्या निकाल सकते हैं, ये क्या, क्या मीन निकाल सकते हैं। ठीक है, कभी कभी कह देगा कि बाय यूजिंग डी, डी को यूज करके निकालो या फिर यू को यूज करके निकालो, एक या फिर सुटेबल मेथड से करो कह सकता है आपको मीन, क्योंकि अगर बड़े क्वेश्चन में आएगा, बड़े छह नंबर में आ गया तो आप सिंपल से मीन निकाल के नहीं आएँगे, या फिर डी वाले फ़ंक्शन से या फिर यू वाले, यानी कि इसमें जिसमें यू होता है, यानी कि जिसमें डी डी होता है वाले से भी निकाल सकते हैं। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले डी क्या होता है, एक्स आई माइनस ए। अब कहोगे यार आप ए क्या होता है, ए होता है इन सबका मीन टर्म, इन सबका मीन टर्म है यहाँ पर टू ट्वेंटी फाइव। कैसे, देखो इसके नीचे भी दो है, इसके नीचे भी दो, ऊपर भी दो है, यानी कि जो जो बीच में है वो टू ट्वेंटी फाइव है। ठीक है, फिर अब ए हो गया ये two twenty five minus one seventy five minus fifty, इससे इसको माइनस किया माइनस सौ, नीचे को वही ऊपर को माइनस पचास माइनस सौ है तो नीचे को पचास और सौ है। अब किसी किसी के दिमाग में ये आ रहा होगा कि यार मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि ज़ीरो से ऊपर को तो माइनस वन माइनस टू होता है, वो डी के लिए नहीं होता है, वो यू के लिए होता है। देखिए डी जो मी टर्म है वो होता है ज़ीरो और उसके ऊपर माइनस वन माइनस टू और उसके नीचे वन टू। ठीक है, आप इसको फटाफट से लिख दीजिए। फिर फिर अब हम क्या करना है, एफ़ आई यू आई निकालना है हमने सिंपल तरीके से। अब हमें जब एफ फ्रीक्वेंसी पता है कि चार पाँच बार दो दो है और हमें यू भी निकल आया minus two minus one zero one two, तो आप क्या करेंगे हम सिंपल से इसको इसके मल्टीप्लाई करेंगे फिर निकाल देंगे। ठीक है, सबसे पहले क्या करेंगे देखो ये एफ आई यू आई निकाल four two four into minus two कितना होगा, माइनस एट होगा। फाइव को गुणा करेंगे जब माइनस वन के साथ तो आएगा माइनस पाँच। ठीक है, ट्वेल्व को जब ज़ीरो से गुणा करेंगे तो आएगा ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो के साथ कोई भी डिजिट मल्टीप्लाई करो वो हमेशा ज़ीरो ही आता है। तो ज़ीरो ट्वेल्व जाए कितना हो जाएगा ज़ीरो, यहाँ पर हमारा आ गया आ गया। ठीक है, अब देखो टू वन जा टू हो गया, टू फोर जा टू, ये टू टू जा फोर हो गया। ठीक है, अब क्या करेंगे sigma F I U I निकालेंगे। सिग्मा एफ़ आई यू आई मानने की इनका जो सम होता है वो निकालेंगे हम। ठीक है, इनका सम निकालेंगे, सम मतलब सभी को जोड़ देंगे। देखिए सबसे पहले क्या किया मैंने, माइनस माइनस आठ और माइनस पांच को आपस में जोड़ा, ये कितना आएगा हमारा माइनस तेरह आएगा, आएगा नहीं आएगा।
ये जब माइनस का साइन होता है तो वो ऐड हो जाते हैं, लेकिन साइन किसका आता है? बड़े वाले का साइन यहाँ पर माइनस का बड़ा है तो यहाँ पर minus eight minus five plus thirteen हो जाएगा और साइन माइनस का आ जाएगा, जैसे देखिए मैंने यहाँ पर लगा रखा है। फिर ज़ीरो का तो ज़ीरो ही रहेगा, ज़ीरो प्लस टू कितना होता है टू टू प्लस फोर कितना होता है सिक्स मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। फिर देखिए माइनस थर्टीन प्लस सिक्स तो माइनस प्लस होता है तो साइन क्या हो जाता है? माइनस होता है और साइन बढ़ेगा आता है। थर्टीन माइनस सिक्स कितना होगा सेवन और साइन बढ़ेगा, यानी कि सेवन हमारा sigma F I U I आ गया, ठीक है। समझ गए सभी लोग? अब देखिए अब हम क्या करेंगे, अब निकालेंगे हम sigma F I four plus five कितना nine nine plus twelve twenty one eight twenty five. अगर सिग्मा एफ़ आई क्वेश्चन में दिया रहता है, देखो हमको ये जो क्वेश्चन में दिया है ना टॉप में ट्वेंटी फाइव हाउस होल्ड के बारे में चेक करें, यही हमारा sigma F I U I होता है। तो यहाँ पर सीधे से देख सकते हैं sigma F I U I sigma F I equal to twenty five, या फिर आप अगर आप कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, उसमें कोई कठिनाई नहीं है, यानी कोई गलती गलत बात नहीं है, उससे आपको कंफर्मेशन मिल जाएगी कि हमारा क्वेश्चन हम सही कर रहे हैं, ठीक है। फिर अब हम फॉर्मूला लगाएँगे mean X I X bar is equal to, ये मीन होता है X is equal to A plus H sigma F I U I जो हमने ये निकाला, अपॉन सिग्मा एफ़ आई जो हमने ये निकाला, ठीक है। अभी सभी वैल्यू पुट कर देंगे। अब आपको ए क्या है, ए होती है हमारी मीन टर्म, मीन वैल्यू यानी कि 225, ए की वैल्यू हमने रख दी 225, ठीक है। प्लस हाइट कितनी थी हमारी क्लास हाइट यानी कि 300 300 बीच के, इन सबके बीच में गैप कितना था, 50 का गैप था, तो हमने 50 लिखा इंटू एफ I U I कितना है देखिए माइनस सेवन, तो हमने यहाँ पर माइनस सेवन लिखा, अपॉन कितना है ये सिग्मा एफ़ आई पच्चीस होगा तो अपॉन पच्चीस यानी कि ट्वेंटी फाइव टू जब फिफ्टी होता है तो ट्वेंटी सिक्स होगा आठ तो ट्वेंटी फाइव वन जा हो जाएगा यहाँ पर। देखिए जब हम इसको यहाँ पर काटेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा यहाँ पर हमारा आएगा वन, और जब हम इसको काटेंगे यहाँ पर आएगा टू, क्योंकि ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी होता है, ठीक है। आप इसको फाइव फाइव जा फाइव टेन जा ऐसे करके भी काट सकते हैं, मैंने डायरेक्टली काट दिया। देखिए फिर two twenty five two twenty five आ जाएगा, टू सेवन जाएगा कितना होगा फोर्टीन, और माइनस प्लस माइनस क्या होगा माइनस का साइन आएगा, ठीक है। फिर अब यहाँ पर इनको माइनस कर दीजिए तो आपका जो मीन है वो आपका आ गया दो सौ ग्यारह, ठीक है। क्या क्या था मेरे इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में हमको ये दिया था, हमने सबसे पहले क्या निकाला मिड पॉइंट निकाला, हमको एक आ गया तो पचास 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 बढ़ाते गए लास्ट तक, हमको आना मिड पॉइंट आ गया। फिर हमने डी निकाला X I minus A minus सौ में ये आया, फिर हमने यू निकाला, यू तो हमको सीधा आता है जो मिड टर्म होता है जीरो, उसके ऊपर माइनस वन माइनस टू, नीचे को वन टू। फिर हमने इसको इससे मल्टीप्लाई करके ये निकाला एफ आई यू एफ, इन सबका ऐड किया, इन सबका ऐड किया। फिर हमने जब फॉर्मूला हमको पता था, फॉर्मूला ये था, तो हमने फॉर्मूले में रखा और हमारी एक्स बार की वैल्यू आ गई, ठीक है। सिंपल तरीके से आ गई, आपको इसमें ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, बस आपको जो ट्रिक है वो आपको आनी चाहिए, ठीक है, कैसे इस क्वेश्चन सॉल्व करें। तो चलिए इस क्वेश्चन को एक और अगला क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए अब अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आपकी स्क्रीन के सामने, अगला क्वेश्चन है, देखिए देखिए यहाँ पर है in a retail market fruit vendors were selling mangoes kept in packing boxes. मतलब इन अ रिटेल मार्केट यानी कि मंडी में फ्रूट वेंडर्स यानी कि जो फल बेचते हैं, वर सेलिंग मैंगोज, वो आम बेच रहे थे, केप्ट इन पैकिंग बॉक्सेज मतलब आम की पेटियाँ बेच रहे थे एक तरीके से मैं कह सकते हैं, ठीक है। These boxes contained varying number of mangoes. अब जब भी हम आम की पेटी खरीदते हैं, हमें हो सकता है कि किसी दो पेटी में बराबर आम हो और हो भी सकता है कि दो पेटी में बराबर आम नहीं हो। तो इसने वही लिखा है कि these boxes contained varying number of mangoes, यानी कि दो जो दो अलग अलग डब्बे हैं, उनमें जो आम की जो नंबर्स हैं, वो सेम नहीं है अलग अलग है, ठीक है? Distribution of mangoes according to number of boxes given below यानी कि जो डब्बों में कितने आम है, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है नीचे दिया गया है। तो हम इसको देख लेते हैं, इसमें क्या दिया गया भाई? देखो, इसमें क्या है नंबर ऑफ़ मैंगोज यानी कि पचास से बावन के बीच में आम पंद्रह पेटियों में है। फिफ्टी थ्री से फिफ्टी फाइव के बीच में आम एक सौ दस पेटियों में वन हंड्रेड टेन ऐसे ही फिफ्टी सिक्स से फिफ्टी एट आम वन थर्टी फाइव डब्बों में है और फिफ्टी नाइन से सिक्सटी वन जो आम है वो इलेवन हंड्रेड फिफ्टीन बॉक्सेज में है, यानी कि एक सौ पंद्रह डब्बों में। वैसे sixty two sixty four twenty five boxes यानी कि पच्चीस डब्बों में ये हमको बता रहा है बताया उसने, ठीक है? और अगला मैं क्या कह रहा है find the mean number of mangoes kept in a box अब जब इसने हमको अपनी टेबल दे दी है, इसने हमको क्या कह दिया, इसने हमको एक क्वेश्चन खड़ा कर दिया कि बताओ कि इसका जो मीन होगा निकालो। मैंने तो तुम्हें ये क्वेश्चन हमसे क्या करा है कि मैंने तुम्हें दे दिया कि अलग अलग डब्बों में कितने कितने आम है। अब तुम निकालो कि मीन कितने आम होंगे टोटल पेटियों में मीन कितने आम होंगे, ठीक है? हमने कहा भाई निकाल लेंगे तो हमने सबसे पहले सॉल्यूशन किया, ठीक है? अब आपको फ्रीक्वेंसी में और क्वेश्चन में दिख रहा होगा तो जैसे यहाँ पर 52 52 लिखा रहता था 52 से 53 लिखा रहता था, फिर 53 से फिर अगला लिखा, यहाँ पर देखो लेकिन 50 से बावन है, यानी कि 52 52 है, फिर यहाँ पर 52 वाला टर्म ही नहीं है। तो हम जब इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं ना, हम क्या करते हैं, हम करते हैं जो ये वाली लोअर लिमिट होती है ना, इसमें से हम पॉइंट फाइव माइनस कर देंगे और इस वाली में से और अपर लिमिट में से प्लस पॉइंट फाइव ऐड कर देंगे। अब हम ऐसा क्यों करते हैं, अब देखो जैसे यहाँ पर दो का गैप है, दो का गैप है, दो का गैप है, सब में दो का गैप है, दो का गैप है, उसको हमने दो से डिवाइड किया, एक हो गया, ठीक है, एक हो गया, तो फिर यहाँ पर जीरो एक का आधा मतलब यहाँ माइनस कर दो, एक का आधा, एक का आधा जीरो पॉइंट फाइव यहाँ प्लस कर दो, वैसे ही यहाँ करो। अगर यहाँ पर तीन का गैप मतलब कि फिफ्टी टू से फिफ्टी यहाँ पर होता है फिफ्टी फोर से फिफ्टी फाइव, तो यहाँ पर क्या करते और इनके बीच का गैप चार होता तो हम क्या करते, एक को यहाँ माइनस करते और एक को यहाँ प्लस करते, ठीक है। हम जिस तरीके से होता है, वैसे तो मेनली मेनली ज्यादा बड़ा गैप नहीं आता है, एक एक का गैप आता है, तो हम जीरो पॉइंट फाइव यहाँ पर मैं इससे माइनस करते हैं और इसमें प्लस कर देते हैं। देखो मैंने क्वेश्चन में कर रखा है, देखो ये मैंने आ, अब देखो ये दोनों एक साथ नहीं दिख पा रहे हैं, देखो ये पचास में से मैंने माइनस किया तो फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव आया और फिफ्टी टू में से मैंने माइनस किया तो फिफ्टी टू में ऐड किया, इसमें माइनस करना है लोअर लिमिट में अपर लिमिट में ऐड करना है, तो सभी में वो किया। लोअर लिमिट में ऐड करके पॉइंट फाइव समय कम हो जाएगा और अपर लिमिट में ऐड करेंगे समय, यानी कि देखो अब ये कॉमन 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 कॉमन, यानी कि fifty two point five fifty two point five ये सभी सेम हो गए। अब हम इसको इजी तरीके से निकाल, फिर पता है आपको मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्लास हाइट, क्लास हाइट यानी कि हाइट कितनी है, देखो तीन की होगी। अब देखो फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव यानी कि ये तीन। अब जो क्लास साइज होती है ना, हम इससे नहीं निकालते क्लास साइज, क्लास साइज हम निकालते हैं इससे, इनको देख के जो हमारा क्लास इंटरवल होता है ना, उससे हम क्लास साइज निकालते हैं। तो ये हो गया तीन, देखो इसमें से माइनस करोगे, सबको माइनस करोगे तो तीन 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 आएगा, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। फिर देखिए आगे, तो फिर मीन वैल्यू, अब हम पहले मीन वैल्यू मैंने यहाँ पर लिखी है, अब कैसे आई है हम ये निकालेंगे। देखो सबसे पहले हम मिड पॉइंट निकालेंगे, मिड पॉइंट होता है upper limit plus low upper limit plus lower limit upon two, यानी कि जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा आएगा वन हंड्रेड Two upon two is equal to इतना। और इसका भी मैं लिख दूँ one hundred eight upon two आएगा जब इन दोनों को ऐड करोगे, और जब इन दोनों को ऐड करोगे तो आपका आएगा one hundred fourteen upon two और जब इन दोनों को ऐड करोगे आपका आएगा one twenty upon two is equal to is equal to, और जब इन दोनों को ऐड करोगे तब आपका आएगा one hundred twenty six upon two. ठीक है, समझ गए सभी लोग। अब देखो, अब इसमें हमको ट्रिक आती है, अगर हमको पहला वाला निकाला हमने 51 आया तो फिर क्लास साइज, क्लास साइज है हमारी तीन हमने लिखी हुई है, तो फिर हमने तीन बढ़ाया, तीन, फिर इसमें भी तीन बढ़ाया, फिर इसमें भी तीन, फिर इसमें तीन बढ़ाया, हमारा मिड पॉइंट है यहाँ से आ गया। ठीक है, समझ गए सभी लोग। अब इसके बाद ये नंबर ऑफ बॉक्सेस लिख दिया हमने पंद्रह एक सौ दस हमको दिया था कितने बॉक्सेस में, तो हमने ये भी निकाल दिया। ठीक है, उसके बाद हमको निकालना है, ये देखो मीन वैल्यू हम यहाँ से लिखी, मीन वैल्यू यानी कि सबसे बीच वाला टर्म होती है हमारे मीन वैल्यू, इसलिए मैंने यहाँ पर फिफ्टी सेवन लिख दिया। ठीक है, तो देखिए इसके बाद अब हम क्या करेंगे, अब हमको निकालना है D I, D I X I minus A होता है, यानी कि जो एक्स है इसमें से हम मीन वैल्यू को माइनस करेंगे तो हमारा आता है डी। ठीक है, तो, तो fifty seven minus six, fifty one करोगे तो माइनस सिक्स आएगा, जब फिफ्टी फोर से इसको माइनस करोगे तो माइनस थ्री, जब फिफ्टी सेवन से खुद को ही माइनस करोगे तो जीरो आएगा, और जब सिक्सटी से थ्री, सिक्सटी से इसको माइनस करोगे तब थ्री आएगा, सिक्सटी थ्री से इसको माइनस करोगे तो सिक्स आएगा। ठीक है, यहाँ तक सभी को समझ में आया। अब क्या करना है सिंपली, अब हमारे पास एफ आई है और डी आई है, दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि फिफ्टीन माइनस सिक्स जब minus ninety, one hundred ten minus three जब minus three hundred thirty, one thirty five into zero यानी कि जीरो, जीरो से किसी को भी मल्टीप्लाई करो जीरो होता है, सभी को पता है। One hundred fifteen into three यानी कि थ्री फोर्टी फाइव और ट्वेंटी फाइव सिक्स कितना होगा वन हंड्रेड एंड फिफ्टी। समझ गए सभी लोग। अब जब हम इन सबको ऐड करेंगे तो हमारा कितना आएगा, देखो माइनस नाइनटी और माइनस थर्टी को ऐड किया, क्योंकि हम sigma F I D I निकालेंगे ना, क्योंकि हमें टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन का सम चाहिए होता है किसी भी आंसर को निकालने के लिए। तो जब हम इसको ऐड करेंगे तो आएगा हमारा माइनस फोर हंड्रेड ट्वेंटी है देखो, और जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा आएगा फोर नाइनटी फाइव। ठीक है, जब four ninety five minus four twenty करोगे तो सेवेंटी फाइव आएगा, और साइन प्लस का यहाँ पर बड़ा है तो हमारा आंसर प्लस सेवेंटी फाइव में आएगा। ठीक है, ये देखिए सेवेंटी फाइव आता है, सभी को समझ में आ गया। अब हमको सिग्मा एफ आई निकालना है, क्योंकि एफ आई भी जरूरी है, हमको पता होना चाहिए कितनी पेटियां है ना हमकी टोटल, तभी तो मीन निकलेगा। तो देखिए पंद्रह, एक सौ दस, एक सौ पैंतीस, इन सबको ऐड किया, यानी कि five plus five ten, ten plus five fifteen, fifteen plus five twenty, zero two carry हो जाएगा, one plus one two, two plus three five, five plus one six, six plus two eight, eight plus two कितना होता है, जो टू कैरी था टेन होता है, तो जीरो वन कैरी आएगा। देखो वन प्लस वन टू होता है, फिर थ्री होता है, फिर एक कैरी थी हमारे, तो ये कितना आ गया चार सौ। ठीक है, यानी कि फोर हंड्रेड आ गया। अब हमारा ये सब आ गया, हमारा एफ आई डी आई आ गया सिग्मा का, और सिग्मा इसका भी सम आ गया, तो अब हम इजीली हमारा मीन निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इसमें देखो मीन का अलग फॉर्मूला आ गया, A plus H sigma F I D I upon sigma F I. F I D I कितना है सेवेंटी फाइव, और हाइट कितनी है हमारी देखो ये तीन है। ठीक है, और यहाँ पर सिग्मा एफ आई कितना है फोर हंड्रेड, यानी कि सबकी वैल्यू रखी, ए हमारा फिफ्टी सेवन है mean value plus three into seventy five इसके इसके सम, और चार सौ इसका टोटल नंबर। तो अब हम जब इसको सॉल्व किया तो ट्वेंटी फाइव थ्री सेवेंटी फाइव होता है और ट्वेंटी फाइव सिक्सटीन या फोर हंड्रेड होता है। ठीक है, तो नाइन अपॉइंट सिक्सटीन आया। जब मैंने सिक्सटीन से नाइन को काटा तो आया मेरा zero point five six two five. ठीक है, फिर जब इन दोनों को आपस में ऐड करेंगे तो हमारा आएगा फिर fifty seven point five six two five.
ठीक है? तो जब मैंने इन दोनों को ऐड किया तो हमारा ये आया, या तो आप पूरा लिखिए वो भी सही है, आप या तो फिर इतना लिखिए वो भी सही है। इसमें कोई भी, अगर आपने इतना लिखा है ना ये ऊपर वाला, इसमें ये भी बिल्कुल सही है और आप इतना लिखो ये भी सही है, ठीक है? कोई भी करो आपका कोई गलत नहीं होगा क्योंकि आपने पूरी मेथड सही की है। तो ठीक है दोस्तों, ये था हमारा आज के क्वेश्चन जो तुम्हारे दो क्वेश्चन कराए थे, दो अलग अलग मैटर थी इसमें। एक में हम डी से यू निकाले थे, इसके पिछले वाले क्वेश्चन में देखो ये हम ये इसमें पहले डी निकाले थे फिर यू निकाल थे, और अभी इसमें हम सिर्फ डी से डी वाले फॉर्मूले से हम क्या कर रहे थे, अपना मीन निकाले थे। ये नहीं कि आपको हर में अलग मतलब तीन चार मेथड आपको पता चल गई, जिस अब आपको जो भी कन्वीनियंट लगता है, यानी कि जो भी आपको आसान लगता है उस मेथड से आप मीन निकाल सकते हैं, ठीक है। अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जो भी अभी 10th class में उनको शेयर कीजिए और क्या कहते हैं कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, सैनिटाइजर यूज कीजिए और मास्क पहने रहिए, अपना और अपने घर वालों का ध्यान रखिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, धन्यवाद।